हर साल google जो है एंड्रॉयड का एक नया version release करता है। जैसे कि पिछले साल release किया था एंड्रॉयड 12, इसी तरह से जो है इस साल android 13 को google release करने वाला है। लेकिन android 13 का जो stable version है वो release करने से पहले ही android 13 का जो अनस्टेबल version या फिर जो developer preview जिसको हम लोग कहते हैं वो यहाँ पर google ने release कर दिया है। और android 13 का जो developer preview है या फिर जो android 13 का अनस्टेबल version है, इसको देख के android 13 का जो first look है वो कैसे होने वाला है, android 13 पर क्या क्या Top Features रहने वाले, इन सब चीज़ों के बारे में थोड़ा बहुत यहाँ पर पता चलता है। अब यहाँ पर अगर आप जानना चाहते हैं कि android 13 का first look कैसे होने वाला है, android 13 पर क्या क्या Top Features रहने वाले हैं, android 13 का जो stable version है वो कब launch होगा, तो आप इस video को लास्ट तक जरूर देखें। इस video पर मैं ap saviko इन्हीं सब चीज़ों के बारे में बताऊंगा। अगर आप ये सब कुछ जानना चाहते हैं तो फिर आप इस video को लास्ट तक देखें। उसके पहले आप इस video को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक करें। सो android 13 का stable version कब launch होने वाला है ये जानने से पहले हम लोग android 13 का first look and android 13 पर क्या क्या Top Features रहने वाले हैं, इन सब चीज़ों के बारे में थोड़ा बहुत यहाँ पर जान लेते हैं। तो यहाँ पर Top Features में से जो सबसे पहला फीचर्स है जो कि android 13 पर रहने वाला है वह है photo picker, जो कि iOS ने ऑलरेडी कुछ साल पहले एप्पल की डिवाइसेस के लिए इसको लाया था। अब ये जो photo picker ऐप है ये किस तरह से काम करता है या फिर ये जो फीचर्स है ये किस काम के लिए यूज़ किया जाएगा, तो जैसे कि यहाँ पर मैं एक एग्जांपल के थ्रू ap saviko समझाता हूँ। तो एक जो है ऐप है जिसका नाम है जोमैटो। तो ये जो जोमैटो एक फूड डिलीवरी ऐप है। तो ये जो फूड डिलीवरी ऐप है ये अगर आपकी गैलरी की परमिशन को लेता है तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो जोमैटो है आपकी गैलरी के जितने भी फोटोज हैं इन सभी फोटोज पर ये एक्सेस कर सकते हैं, क्योंकि आपने इसको जो है गैलरी का परमिशन फुल दे दिया है। लेकिन ये जो जोमैटो एक फूड डिलीवरी ऐप है इसके साथ आपके पर्सनल जो फोटोज है इसका किसी भी तरह का लिंक नहीं है। ये एक फूड डिलीवरी ऐप है तो इसके साथ जो फूड से रिलेटेड जितने भी फोटोज होगा उन सभी फोटोज का यहाँ पर लिंक होगा। तो ये जो photo picker feature है इस तरह से काम करेगा। मतलब अगर आप जोमैटो को यहाँ पर गैलरी परमिशन देते हैं तो आप साथ ही साथ यहाँ पर ये भी परमिशन दे सकते हैं कि आप किन किन फोटोज को यहाँ पर इसको अलाउ करना चाहते हैं। लाइक अगर आप यहाँ पर पर्सनल फोटोज को जोमैटो को अलाउ नहीं करना चाहते तो फिर आप यहाँ पर उसको नो भी कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर पर्सनल फोटोज को आप परमिशन नहीं भी दे सकते जोमैटो को। सो ये जो photo picker features है जो कि android 13 पर आने वाले है, मुझे लगता है बहुत ही अच्छा फीचर्स होने वाला है। यूजर की प्राइवेसी यहाँ पर बहुत ही ज्यादा सेफ रहेगा। android 13 का जो दूसरा Top Features है वो है कस्टम क्विक सेटिंग स्टाइल्स। अब ये जो क्विक सेटिंग स्टाइल्स है जहां से आप ब्राइटनेस लेवल को हाई करते हैं, लो करते हैं, ब्लूटूथ को ऑन ऑफ करते हैं, मोबाइल डेटा को ऑन ऑफ करते हैं, वहां पर आप एक एक्स्ट्रा कस्टम बटन यहां पर ऐड कर सकते हैं जो कि एक शॉर्टकट बटन होगा आपके लिए। अब इसमें जो शॉर्टकट बटन है इसमें आप कुछ भी यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं। लाइक अगर आप यहाँ पर अपने फेसबुक स्टेटस या फिर इंस्टाग्राम स्टेटस को हाइड करना चाहते हैं तो फिर वो भी आप कर सकते हैं, मतलब इसके एक्टिव स्टेटस को, या फिर आप और भी अगर कुछ काम करना चाहते हैं तो यहाँ पर एक शॉर्टकट बटन आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और ये भी यूजर की प्राइवेसी को ख्याल रखते हुए इस फीचर्स को यहाँ पर लॉन्च करने वाला है android 13 पर। android 13 पर जो तीसरा Top Features होने वाला है वो अपडेट थीम इंजन। अब इसमें क्या होगा कि जितने भी google के ऐप्स नहीं है वो सभी ऐप जो है अभी material you dynamic colour engine का जो एडवांटेज है वो android 13 पर ले सकते हैं।
अब इसका मतलब क्या है कि एंड्रॉयड 12 तक क्या होता था कि जो आपकी वॉलपेपर की कलर थीम है वो जितने भी google की ऐप्स है वही यहाँ पर फॉलो कर सकता था। लाइक अगर ये व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, तो ये सभी जो है आपका जो वॉलपेपर का कलर थीम है वो यहाँ पर फॉलो नहीं कर सकता था। लेकिन android 13 पर क्या होगा कि जितने भी अभी google की ऐप्स नहीं है वो सभी जो है अभी आपका जो वॉलपेपर का कलर थीम है वो यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। लाइक google के साथ व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, फेसबुक भी कर सकते हैं। तो ये एक फीचर्स होने वाला है अपडेट थीम इंजन जो कि android 13 पर हमें देखने को मिल सकता है। android 13 पर जो फोर्थ Top Features होने वाला है वह है प्री ऐप लैंग्वेजेस। android 13 पर अभी जितने भी ऐप आएगा इन सभी ऐप पर जो है सिस्टम लैंग्वेजेस के साथ और भी एक एक्स्ट्रा डिफरेंट लैंग्वेज यहाँ पर ऐड किया जाएगा ताकि यूजर जो है ऐप को अच्छी तरह से कंट्रोल कर पाए, यूजर जो है ऐप को अच्छी तरह से यूज कर पाए। इसी वजह से android 13 पर जो यहाँ पर फिफ्थ Top Features होने वाला है वो है google play की मदद से जो है एंड्रॉइड को अपडेट करना। अब यहाँ पर क्या होगा कि google play जो होता है या फिर जो हम लोग प्ले स्टोर कहते हैं, इसकी मदद से जो है android 13 पर कुछ नया फीचर्स आया है। अब ये जो फीचर्स है वो पुराने जो एंड्रॉइड का वर्जन है उसमें भी अपडेट करना चाहते हैं एंड्रॉइड, तो क्या होगा google play की मदद से वो फीचर्स जो है एंड्रॉइड का जो पुराना ओल्ड वर्जन यूजर है वो यहाँ पर अपडेट कर पाएगा। इसके लिए अभी उसको सिस्टम अपग्रेड करने की जरूरत नहीं है। लाइक यहाँ पर मैं एग्जाम्पल ले लेती हूँ, अगर android 13 पर यहाँ पर आया फोटो पिकर जो फीचर्स है वो android 13 पर आया है। अब एंड्रॉइड जो चाहते हैं कि एंड्रॉइड 12 या फिर android 11 वाला जो यूजर है वो उसको भी फोटो पिकर जो फीचर वो लेना चाहिए, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, android 11 या फिर एंड्रॉइड 12 यूजर को जो है सिस्टम को अपग्रेड करना पड़ेगा। लेकिन अब से ये नहीं करना पड़ेगा, अभी google play की मदद से जो photo picker जो फीचर्स है वो android 11 या फिर एंड्रॉइड 12 पर जो है आ जाएगा और google play की मदद से जो है एंड्रॉइड को अपडेट कर सकते हैं। इसके लिए एंड्रॉइड के सिस्टम को और अपग्रेड करने की जरूरत नहीं है एक नए फीचर्स के लिए। तो ये भी जो है android 13 के साथ आ सकते हैं google play की मदद से एंड्रॉइड को अपडेट करने की फीचर्स। तो ये थी android 13 की कुछ Top Features जो कि android 13 का developer preview या फिर अनस्टेबल वर्जन को देखने के बाद मुझे पता चलता है। अब यहाँ पर बात आती है कि android 13 का stable version कब launch होने वाला है। तो अगर सब कुछ ठीक ठाक रहता है तो 2022 के अगस्त की एंड में जो है android 13 का जो stable version है वो launch हो जाएगा। यूजर के लिए android 13 अवेलेबल हो जाएगा, सभी यूजर जो है android 13 को एक्सेस कर पाएगा, android 13 को यूज कर पाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल कॉल पर क्लिक करें ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और भी देखने के लिए। मिलता हूं मैं आप सभी से किसी दूसरे वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।